Hello friends, welcome to Jyoti's kitchen. Friends, आज हम बनाएंगे वेज कटलेट, जो कि एकदम क्रिस्पी, क्रंची और अंदर से एकदम सॉफ्ट बनने वाला है। अक्सर हम रेस्टोरेंट या फिर होटलों में जाके जो कटलेट खाते हैं, ये उससे भी टेस्टी और हेल्दी बनने वाला है। हम इसे घर पे बनाएंगे एकदम बढ़िया तरीके से और इसका स्वाद तो आप भूल ही नहीं पाएंगे। एक बार अगर आप ऐसे बनाएंगे तो बार-बार आप ऐसे ही बनाना चाहेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स बनाते हैं। इसके लिए मैंने तीन मीडियम साइज़ के आलू को बॉईल करके मैश कर लिया है। और यहाँ पे मैंने लिया है पोहा, जिसे अच्छे से धुल करके पाँच से सात मिनट तक भिगा लिया था। इसे भी मैंने आलू में मिला लिया है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ हरा मटर। थोड़ा सा मैंने हरा मटर भी ऐड किया है। और एक छोटी साइज़ की प्याज मैंने बारीक चॉप कर ली है। प्याज ऑप्शनल है फ्रेंड्स, अगर आप ना डालना चाहें तो ना डालें। थोड़ा सा मैंने शिमला मिर्च भी बारीक काट के मिलाया है और ये कुछ हरी धनिया पत्ती है। तो अब मैंने इसमें मिलाया है किचन किंग मसाला। आप चाहें तो गरम मसाला भी यूज़ कर लें। मैंने आधा छोटा चम्मच मिलाया है। इसके साथ ही एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और मैं यहाँ पे चाट मसाला स्प्रिंकल कर रही हूँ, जो लगभग एक छोटे चम्मच के बराबर है। स्वाद अनुसार नमक भी मिला लेना है। मैंने एक छोटा चम्मच नमक मिलाया और ये कुछ बूंदे तेल की हाथों पे लेकर के इसे मैश कर रही हूँ। अच्छे से सारी चीज़ों को मिला ले रही हूँ, जिससे ये ज़्यादा हाथ में चिपके नहीं। तो अब यहाँ पे हमारा आलू का मिक्सचर रेडी है। हाथों को हम ऑयली करेंगे और थोड़ा सा लेकर के हाथों पे ऐसे गोल शेप देंगे, हाथों से बढ़िया सा आकार दे देंगे। फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे थोड़ा सा लंबा सा आकार दे रही हूँ। आप चाहें तो इसे गोल शेप में या फिर टिक्की के शेप में भी दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अब यहाँ पे मैंने सारे आलू के मिक्सचर को एक बढ़िया सा शेप दे के तैयार कर लिया है। ये देखिए कुछ इस तरीके से। अब हम इसको ले चलते हैं कोटिंग करने के लिए। तो कोटिंग करने के लिए मैंने लिया है एक कटोरी, जिसमें मैं मिला रही हूँ एक चम्मच कॉर्नफ्लोर और इसके साथ ही आधा छोटा चम्मच मैदा। तो हम इसमें डालेंगे पानी और इसे घोल लेंगे। फ्रेंड्स, हमें इसकी कंसिस्टेंसी एकदम पतली रखनी है, गाढ़ा नहीं रहना चाहिए, ना ही इसमें लम्स रहने चाहिए। तो मैं इसमें पानी मिलाते हुए एक पतला सा घोल बना ले रही हूँ कुछ इस तरीके से। ये देखिए, अब हमारा एक बढ़िया सा घोल तैयार है। हमें जैसा घोल चाहिए वैसा ये बन गया है। फ्रेंड्स, इससे जो हमारा कटलेट बनने वाला है बहुत ही क्रिस्पी बनेगा, एकदम ऊपर से क्रंची रहेगा। और ये देखिए, मैंने लिया है एक प्लेट में कुछ सेवई के टुकड़े, बहुत ही बारीक कर लिए हैं जिसे। अब मैंने जो बॉल बना के रखा है आलू का, उसको डीप कर लिया है घोल में और फिर ऊपर से इसे सेवई के बुरादे से कोटिंग कर ली है कुछ इस तरीके से। अब मैं इसे ले चलती हूँ फ्राई करने के लिए।
तो यहाँ पे मैंने दूसरा भी आलू का टिक्की इसमें डाल करके पहले घोल में डिप किया, उसके बाद सेवई में भी कोटिंग कर ली है और इसे फ्राई करने के लिए तेल में डाल दिया है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे जो कोटिंग मैंने सेवई से की है उसे आप चाहें तो सूजी से कर लें या फिर ब्रेड का चूरा बना लें, जो उसका डार्क पार्ट होता है उससे भी इसकी अच्छी कोटिंग हो जाती है और बढ़िया सा एकदम क्रिस्पी कटलेट बनके तैयार हो जाता है। तो फ्रेंड्स, मेरा यहाँ पे पहला बैच फ्राई हो गया है। इसी प्रकार से बाकी कटलेट्स को भी फ्राई करके हम सर्व कर लेंगे। ये देखिए, एकदम क्रंची और क्रिस्पी कटलेट बनके तैयार है। इसी के साथ फ्रेंड्स, अगर हमारा ये वीडियो आपको पसंद आया, वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए। चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए।